तो जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता चल ही चुका होगा टाइटल और थंबनेल देख के कि आज के इस वीडियो में बात करनी चाह रहे Bihar board मैट्रिक के रिजल्ट के ऊपर। दोस्तों लाखों छात्रों को बेसब्री से रिजल्ट का इंतजार है, तो दोस्तों इंतजार की घड़ी हुआ समाप्त। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको फाइनल रिजल्ट का डेट बताएंगे, कब आप लोगों का रिजल्ट जारी होगा, कौन से वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हैं, सारी बात इस वीडियो में करनी चाह रहे। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक बने रहे। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं Education by guptaji YouTube channel. Channel पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ली ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि जो भी छात्र रिजल्ट का इंतजार करें उनको यह मालूम हो सके कि उनका रिजल्ट का फाइनल डेट आज के इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस लॉकडाउन के कारण रिजल्ट आने में हुई देर। Bihar board के मैट्रिक की कॉपियों का मूल्यांकन 7 मार्च से शुरू हुआ था और 25 मार्च तक यह काम खत्म किया जाना था। पहले टीचर की हड़ताल के कारण और फिर लॉकडाउन के कारण कॉपियों के जांचने का काम 31 मार्च तक बढ़ाया गया। लॉकडाउन लागू होने के बाद 31 मार्च को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने आदेश जारी करके 14 अप्रैल तक के लिए कॉपियों का मूल्यांकन स्थगित कर दिया। अब मूल्यांकन कार्य को 3 मई तक स्थगित कर दिया गया है। पिछले साल 6 अप्रैल को मैट्रिक के परिणाम आए थे। ठीक है, छात्र को फेक न्यूज पर न करे विश्वास। लॉकडाउन की स्थिति में Bihar board द्वारा वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2020 की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य 3 मई तक स्थगित रखने का निर्णय लिया गया है। Bihar board 10वीं परीक्षा मूल्यांकन प्रक्रिया 3 मई के बाद शुरू होगी, इसलिए Bihar board 10वीं रिजल्ट 10 मई के बाद घोषित किया जाएगा। Bseb matric परीक्षा 2020 पुनः मूल्यांकन प्रक्रिया के लिए नोटिस जारी किया जाएगा, इसलिए कई साइट पर Bihar board 10वीं रिजल्ट 2020 जारी होने की फेक न्यूज चल रही है। इन सब फेक न्यूज पर छात्र विश्वास न करें। तो दोस्तों यहाँ पे साफ साफ बताया गया कि Bihar board के द्वारा 10 मई के बाद आप लोगों का रिजल्ट जारी होगा। दोस्तों इस वक्त की खबर आ रहा है कि 10 मई के बाद आप लोग का रिजल्ट जारी होगा, अन्यथा लॉकडाउन खत्म होते ही आप लोग का 10 मई के बाद रिजल्ट जारी होगा। तो आप लोग किसी फेक न्यूज़ पर विश्वास मत करें, ठीक है। और भी यहाँ पे कुछ जानकारी दिया, चलिए आपको हम वो भी बता देते हैं। दोस्तों 3 मई के बाद शुरू होगी उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन। Bihar board द्वारा एक ट्वीट कर 10वीं रिजल्ट जारी करने के बारे में जानकारी दी गई है। ट्वीट के अनुसार यह निर्णय लिया गया है कि Bihar board की कक्षा 10वीं की परीक्षाओं की मूल्यांकन प्रक्रिया 3 मई के बाद लॉकडाउन हटते ही फिर से शुरू होगी। बिहार माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कक्षा 10वीं की उत्तर पुस्तिकाओं के लिए Bihar board मूल्यांकन प्रक्रिया को स्थगित करने का निर्णय लिया है।
दसवीं की कॉपियों का मूल्यांकन कार्य जारी था, लेकिन देश में कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए 21 मार्च को इसे स्थगित कर दिया गया और, और अब डेट बढ़ के 3 मई तक हो गया। तो दोस्तों 3 मई के बाद आप लोगों का कॉपियों का मूल्यांकन होगा और 10 मई के बीच आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। लॉकडाउन हटने के बाद जल्द आएगा दसवीं का रिजल्ट। Bihar board दसवीं 2020 रिजल्ट जल्द ही आने का इंतजार छात्र कर रहे हैं। सिर्फ 25% और उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन करना है, मतलब कि दोस्तों 75% कॉपियों का मूल्यांकन हो चुका है, 25% बाकी है। लॉकडाउन हटने के बाद दसवीं का रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। Bihar board कक्षा दसवीं रिजल्ट 2020 डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट का लिंक हम नीचे वीडियो के नीचे वहाँ दे दें, वहाँ से जाके आप किसी भी वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। 3 वेबसाइट का लिंक है वीडियो के नीचे, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आप लोगों का जो रिजल्ट जारी होगा 3 मई के लॉकडाउन खत्म होने वाला है और उसके बाद कॉपियों का मूल्यांकन होगा और 10 मई के आसपास आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में यही था जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर करें ताकि जो भी स्टूडेंट का फाइनल डेट नहीं पता है रिजल्ट का वो भी जान सके, ठीक है। और दोस्तों आपको चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन होगा उसको भी दबा ले ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।